जैहिंद वित्रो सफलता की तैयारी एर से कुछ दूर एक बुजरूग दमपत्ती रहते थे वह ज़़ा बिलकुल सांध थी और आजपास इका दुख का लोग ही नजर आते थे एक दिन भोर में उन्होंने देखा कि एक यूबग हाथ में फावरा लिये अपनी साइकल से कहीं जा रहा है वह कुछ देर दिखाई दिया फिर उनकी नजर में ओजल हो गया दमपत्ती ने इस बात पर अधिक ध्यान नहीं दिया पर अगले दिन फिर वह साइकल उदर से जाता दिखा अब तो मानों ये रोज की ही बात बन गई है वह व्यक्ती रोज फावरा लिये उदर से गुजरता और थोड़ी देर में आखों से ओजल हो जाता दमपत्ती इस सुनसान इलाके में इस तरह किसी को रोज आने जाने से कुछ परेसान हो गये और उन्होंने उसका पीछा करने का फैसला किया अगले दिन जब वह उनके घर के सामे से गुजरा तो दमपत्ती भी अपनी गारी से उसके पीछे पीछे चलने लगे कुछ दूर जाने के बाद वह एक पेर के पास रुक अपनी साइकल वहीं खरी कर आगे बढ़ने लगा दस-बिस कदम चलने के बाद वह रुका और अपने फावरे से जमीन खोदने लगा दमपत्ती को बड़ा अधीव लगा और वो हिम्मत करके उसके पास पहुचा तुम यहां इस विराने में ये काम क्यों कर रहे हो युवक बोला जी दो तिन बाद मुझे एक किसान के यहां काम पाने के लिए जाना है और उन्हें ऐसे आदमी चाहिए जिसे खेतों में काम करने का अनुभव हो चुकि मैंने पहले कभी खेतों में काम नहीं किया इसलिए कुछ दिन से यहां आकर खेतों में काम करने की तयारी कर रहा हूँ दमबत्ती यह सुनकर काफी परभावित हुए और उसे काम मिल जाने का असिरवाद दिया दोस्तो किसी भी चीज में सफलता पाने के लिए तयारी बहुत जरूरी है जिस लगन के साथ युवक ने खुद को खेतों में काम करने के लिए तयार किया कुछ उसी तरह हमें भी अपने अपने छेतर में सफलता के लिए खुद को तयार करना होगा आई होब दोस्तो यह कहानी आपको अच्छी लगी हो अगर यह कहानी अच्छी लगी तो कहानी को लाइक और सेयर कर दिजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए थैंक यू जैहिंग जैबियाग